Hello guys, welcome to current affairs funda. My name is Vikas. Guys, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्राइवेट सेक्टर बैंक में जो रिसेंट में MD और सीईओ हैं उनके बारे में। तो ये जो मैं आपको पूरी लिस्ट प्रोवाइड करा रहा हूँ ये 2022 Updated है जनवरी मंथ की। तो आप यहाँ पर एक बार पब्लिक सेक्टर बैंक में जो सीईओ एमडीज हैं उनको भी देख सकते हैं, उसका लिंक मैं आप सभी को नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और ये जो पूरी PDF है ये आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारे current affairs funda ऐप से। तो आपको क्या करना है, प्ले स्टोर से जाकर इस ऐप को इंस्टॉल करना है। इसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा और वहां पर ये फ्री स्टडी मटेरियल वाले सेक्शन में PDF आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। और Current Affairs के लिए एनुअल मेंबरशिप भी हमारी है, जिसमें जनवरी 2021 और 2022 आपको सारे Current Affairs मंथली बेस पर मिलेंगे, जिसमें हर मंथ के 500 MCQs होंगे और 1 Liner फॉर्मेट भी होगा और साथ में जो बैंकिंग अवेयरनेस है वो भी यहाँ पर दोस्तों आप सभी को मिलेगा। तो 12 मंथ का बैंकिंग अवेयरनेस भी मिलेगा और हर एक चीज़ यहाँ पर हम लोग कवर करेंगे। तो आप इसको एक बार व्यू कर सकते हैं। तो पहला Appointment है ये है दोस्तों एक्सिस बैंक से। एक्सिस बैंक का Headquarter जो है वो है मुंबई में और अमिताभ चौधरी ये MD एंड सीईओ है, ठीक है, मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। तो ये दोनों चीज़ आपको याद रखनी है। ये स्टैटिक पोर्शन है एक तरीके से कि आपको यहाँ पर जो है Headquarter भी पता चल रहा है और पैरेलल आपको Updated जो है इनके MD और सीईओ के बारे में भी जानकारी मिल रही है। एक बार जो नए यूजर हैं वो लोग सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि काफ़ी लोग सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं, तो आपके पास हर एक नोटिफिकेशन और चीज़ें मिलती रहें। दूसरी चीज़ यहाँ पर है बंधन बैंक, ये कोलकाता बेस्ड है और चंद्रशेखर घोष जो है वो इसके MD एंड सीईओ हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों है सीएसबी बैंक और सीएसबी बैंक में सीबीआर राजेंद्रन है, ये MD एंड सीईओ हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस आपसे पूछेंगे। ये केरला बेस्ड है CSB bank. City union bank ये है तमिलनाडु बेस्ड कुंभकोणम और डॉक्टर एन कमकोडी ये इसके MD और सीईओ हैं, ठीक है। डीसीबी बैंक ये मुंबई इसका Headquarter है और मुरली एम नटराजन ये MD एंड सीईओ हैं। तो रिसेंट में बहुत सारे बैंक जो हैं चर्चा में रहते हैं, तो आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। धनलक्ष्मी बैंक ये भी केरला का है, त्रिशूर का, और शिवान जेके ये यहाँ के MD एंड सीईओ हैं। फेडरल बैंक की बात करें तो ये कोची केरला बेस्ड है और इसके जो MD एंड सीईओ हैं इनका नाम है श्याम श्रीनिवासन, ठीक है। एचडीएफसी बैंक ये कई बार पूछा जा सकता है और एचडीएफसी बैंक के जो MD एंड सीईओ हैं इनका नाम है शशिधर जगदीशन। एक क्वेश्चन मैं आप सभी को दे रहा हूं, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि एचडीएफसी इसकी फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। कई बार ये क्वेश्चन भी पूछा गया है, ओके। यहाँ पर आईसीआईसीआई बैंक है, ICICI bank Mumbai based headquarter है, संदीप बख्शी ये MD एंड सीईओ हैं। अगर हम आईडीबीआई बैंक की बात करें, पहले ये पब्लिक सेक्टर बैंक हुआ करता था, बाद में इसका प्राइवेटाइजेशन हो गया। मुंबई बेस्ड इसका Headquarter है और राकेश शर्मा ये MD एंड सीईओ हैं, ठीक है। इस बैंक में कौन से ऑर्गेनाइजेशन की सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी है ये आप सभी को बताना है। मैं आपको यहाँ पर ऑप्शंस दे रहा हूँ। एक है आपके पास में आईसीआईसीआई, ठीक है, एक है आपके पास एलआईसी, एक है एनआईएसीएल, ठीक है, और एक है आपके पास में डीसीबी। तो आपको बताना है कि इस आईडीबीआई बैंक के अंदर कौन से ऑर्गेनाइजेशन की सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी है। ओके, ये क्वेश्चन जीके में था, पहले चर्चा में आया था, इस वजह से मैंने यहाँ पर डिस्कस किया है। तो आईडीबीआई के जो MD सीईओ है इनका नाम है राकेश शर्मा। और इंडसइंड बैंक ये मुंबई Headquarter इसका है महाराष्ट्र में, और सुमंत कटपालिया ये यहाँ के MD एंड सीईओ हैं। ठीक है, ये PDF आप सभी को Current Affairs funda के मोबाइल एप्लीकेशन पर मिलेगी, वो आपको नीचे लिंक दिया गया है, वहां से आप डायरेक्टली ऐप को डाउनलोड कर लें। काफ़ी कुछ ऐप में दोस्तों आपको मिलने वाला है और आप यहाँ पर ये भी देख सकते हैं। नेक्स्ट जो है वो है आईडीएफसी के फर्स्ट, जो आईडीएफसी फर्स्ट बैंक है इसका Headquarter मुंबई में है और जो यहाँ के MD एंड सीईओ हैं इनका नाम है वी वैद्यनाथन। ठीक है, तो ये क्वेश्चन दोस्तों पूछे जा सकते हैं। ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर बैंक जिसको हम जे एंड के बैंक शॉर्ट में बोलते हैं, श्रीनगर जम्मू कश्मीर में इसका Headquarter है और बलदेव प्रकाश ये MD एंड सीईओ हैं। तो ये क्वेश्चन आप सभी को पता होना चाहिए। यहाँ पर है कर्नाटका बैंक, ये मंगलुरु में है और महाबलेश्वरराव एमएस जो है ये इसके MD एंड सीईओ हैं। ये है करूर वैश्य बैंक, तो करूर तमिलनाडु में है, ठीक है, वहाँ की जो है तमिलनाडु की ये बैंक है। और रमेश बाबू, बी रमेश बाबू जो है वो यहाँ के MD एंड सीईओ हैं। ठीक है, यहाँ पर कोटक महिंद्रा बैंक देख लो आप, कोटक महिंद्रा बैंक मुंबई बेस्ड है, मुंबई में इसका Headquarter है और उदय कोटक ये इसके MD एंड सीईओ है। ठीक है, तो ये आप सभी को यहाँ पर पता होना चाहिए। एक चीज मुझे कमेंट करके आप बताइएगा कि State Bank of India SBI की टैगलाइन क्या है। ठीक है, आपको मैं एक सेपरेट सेशन में अपडेटेड टैगलाइन भी करा दूंगा सब कुछ। ठीक है, तो आप लोग एक बार कमेंट करके बताइए कि क्या आपको एसबीआई की टैगलाइन मालूम है, वो आप कमेंट में बताइएगा। नैनीताल बैंक, ये नैनीताल उत्तराखंड में है, दिनेश पंत यहाँ के MD एंड सीईओ हैं। आरबीएल बैंक आपने देखा होगा मुंबई महाराष्ट्र में इसका Headquarter है और राजीव आहूजा ये MD एंड सीईओ हैं। ये भी चर्चा में आया था। ऐसा क्यों हुआ था? क्योंकि आरबीआई ने अभी जो इनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स थे उनके ऊपर कंट्रोल किया था। ओके, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आरबीएल बैंक जो है वो अपना क्रेडिट लाइन में ज़्यादा वर्क करता है। ठीक है, आपने देखा होगा कि मैक्सिमम चीज़ें क्या हैं इसकी, इसके जो प्रोडक्ट हैं वो हैं क्रेडिट कार्ड्स। ठीक है, तो रिस्क ज़्यादा है, उस वजह से चीज़ें आगे आई और बहुत सारा इम्पैक्ट भी पड़ा इसके ऊपर। तो अभी आरबीआई ने इसको न्यूज़ में लिया था, इस वजह से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। राजीव आहूजा ये MD एंड सीईओ हैं। ठीक है, यहाँ पर है साउथ इंडियन बैंक, ये त्रिशूर केरला में है और मुरली रामाकृष्णन ये यहाँ के एमडी एंड सीईओ हैं। ओके, यहाँ पर है तमिलनाडु मर्सेंटाइल बैंक, ये तमिलनाडु में है, इसका Headquarter कहाँ पर है? ये है तूतकुडी, ठीक है, एक जगह है। ये है के बी रामामूर्ति, ये एमडी एंड सीईओ हैं। तो ये देखो बहुत ही फेमस जो हाईलाइटेड नेम होते हैं ना वो भी पूछे जाते हैं और कई बार ऐसे नाम भी पूछे जाते हैं, तो आपको बैंकिंग की नॉलेज एटलीस्ट होनी चाहिए। यस बैंक, ये मुंबई इसका Headquarter है और यस बैंक के जो एमडी एंड सीईओ हैं इनका नाम है प्रशांत कुमार, तो ये आप सभी को पता होना चाहिए। बाकी आप लोग टेलीग्राम पर Current Affairs funda सर्च कर लेना, इससे आपको हमारा रेगुलर अपडेट के लिए चैनल मिल जाएगा। टेलीग्राम पर हर एक इन्फॉर्मेशन Available होती है, तो वहां पर आप लोगों से कनेक्ट रह सकते हैं। बाकी गाइज इसको एक बार सब्सक्राइब कर लो ताकि आपके पास हर एक अपडेट आता रहे और अगले सेशन में हम लोग फिर मिलेंगे। Thank you so much, have a good day all of you once again. और यहाँ पर कुछ प्लेलिस्ट हैं तो आप इनको भी देखें और अपनी प्रिपरेशन अच्छी करते रहें। और प्ले स्टोर पर जो ऐप है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।